Girlfriend kisse baat kar rahi hai वो kaise pata kare? रिश्ते में आने के बाद अगर आपको शक है, डाउट है, तो ये वीडियो एक बार देख लीजिए। Hello friends, love tips YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। नंबर पाँच पे खुद से पूछें। अपनी फीलिंग्स और डाउट्स के बारे में डायरेक्टली अपनी गर्लफ्रेंड से बात करने से पहले खुद से पूछें, फिर उसके बाद उन उनको पूछे ईमानदारी से। देखिए इससे होगा क्या, अगर आपके डाउट पे भी आपको अगर डाउट है तो वो कॉन्फिडेंस नहीं आएगा पूछने में, लेकिन अगर आपको सच में लग रहा है कि ऐसा कुछ है तो ईमानदारी से अपनी चिंताएँ बताएँ कि मुझे फालतू में ऐसी चिंताएँ हो रही है। अगर वो सच में बात कर रहे होंगे तो उनके रिस्पॉन्स से ही पता लग जाएगा कि वो क्या क्या कर रहे हैं, क्या छिप छिप के किसी और के साथ बातचीत हो रही है या नहीं, तो उनका रिस्पॉन्स इस तरह से पता चल जाएगा। लेकिन आपको ऐसा करना है, मुझे फालतू में ऐसे डाउट हो रहा है, पता नहीं क्यों इतने बुरे विचार आ रहे हैं, तो बस ऐसे ही है, इस तरह से बात करें। नंबर चार पे ट्रस्ट और कम्युनिकेशन। relationship में ट्रस्ट बहुत ही इम्पोर्टेंट है, भरोसे की नींव पे रिश्ता टिकता है। एक दूसरे से बातचीत करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपको उन पे ट्रस्ट है तो शायद ये ज़रूरी है कि आप इनसे अपने डाउट्स के बारे में बात कर सकते हैं। ट्रस्ट को और मजबूत बनाइए इससे, लेकिन कम्युनिकेशन को मत छोड़िए। हमें क्या होता है कि हम मन ही मन ये सोचने लगते हैं और हम उनसे बातें करना कम कर देते हैं, हम गलत भी हो सकते हैं। तो ये बातचीत से आपको अच्छा पता लग जाएगा कि वो क्या कर रहे हैं। नंबर तीन पे ऑब्जर्व करना, उनके बिहेवियर को ऑब्जर्व करें। क्या उनके बिहेवियर में चेंजेस आए हैं? क्या आपके साथ जो जिस तरह से वो बर्ताव करते थे उसमें चेंजेस हैं? अगर आपको लगता है कि उनका बिहेवियर बदल गया है तो शायद ये उनके मन में कुछ चल रहा है। लेकिन ये ऑब्जर्व करना भी ज़रूरी है कि आप ओवर थिंक ना करें। वो किसी और से बात कर रहे हैं तो उतना ही समझे, जानने की कोशिश करें। ज़्यादा चिंताएँ अच्छी बात नहीं है। नंबर दो पे प्राइवेसी रिस्पेक्ट करना। किसी भी तरह से उनका फ़ोन चेक करना या मैसेज चेक करना या पढ़ना उनकी परमिशन के बिना बहुत ही ज़्यादा गलत है। अगर आप गलत निकले तो ये ट्रस्ट को डैमेज करेगा और रिश्ता बिगाड़ भी सकता है। प्राइवेसी को कभी मत छेड़िए, दूसरे तरीक़ों से अपनाइए कि वो किससे बात कर रहे हैं, आप समझें क्या वो किसी और लड़के के साथ बात कर रहे हैं, या हो सकता है कि कोई अपने दोस्त के साथ इतनी लंबी बातें कर रहे हो। अक्सर हमें किसी और के साथ लंबी बातें करते हैं तो डाउट होता है कि हमारे से और कौन हो सकता है जो लंबी बात करे, लेकिन और भी कोई हो सकता है, तो ये ध्यान रखिए।
नंबर एक पे प्रोफेशनल हेल्प ले सकते हैं आप। अगर आपको लगता है कि आपकी सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है और आपको लगातार टेंशन हो रही है तो एक रिलेशनशिप काउंसलर या थेरेपिस्ट या उससे बात कर सकते हैं। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ जो टिप, वो भी आप अपना सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आप दोनों एक दूसरे के साथ ईमानदारी से पेश आए। अगर आपका शक गलत है तो आपकी रिलेशनशिप में ट्रस्ट की बुनियाद हिला सकता है। तो इसीलिए सोच समझ के कोई सॉल्यूशन निकाले। मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ कि आपको कैसे पता लगा कि वो अगर किसी और से बात कर रहे थे। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों फ्रेंड वीडियो को देख रहे सारे जी ए बी एफ राजा मजमू लैला जो भी हो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कोई भी सवाल या सुझाव हो कमेंट बॉक्स बताना ना भूलिए। Thank you दोस्तों, नो बेटर लिव बेटर।